Hi guys welcome back to my YouTube channel और कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने अपने घर पे अच्छे होंगे। और आज मैं आपको लेके चलूँगी IKEA स्टोर इन Netherlands अगर यहाँ के लोगों के लैंग्वेज में बोलूँ तो IKEA स्टोर क्योंकि यहाँ के लोग आई को ई कहते हैं। तो चलिए चलते हैं, पहले तैयार हो जाते हैं और फिर मैं आपको लेके चलती हूँ IKEA store. So let's go with me.
और पहुँच गए हैं हम आज की अपनी डेस्टिनेशन पे जो कि IKEA है। और यहाँ आने के लिए आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी क्योंकि आप ट्रेन स्टेशन से डायरेक्टली बस ले सकते हो और बस स्टॉप का नाम ही IKEA है तो आप यहाँ पे बहुत ही ईजिली आ सकते हो। तो ये यहाँ की एंट्रेंस है। तो चलिए चलते हैं अंदर और एक्सप्लोर करते हैं कि हमारे लिए यहाँ पे क्या क्या है। तो हम आ गए हैं अंदर और ऊपर में इनका IKEA रेस्टोरेंट भी है जिसको हम ज़रूर एक्सप्लोर करेंगे, बट उसको एक्सप्लोर करने से पहले हम एक्सप्लोर करेंगे IKEA स्टोर जो कि है फर्स्ट फ्लोर पे। तो हम आ गए हैं फर्स्ट फ्लोर पे और अंदर घुसते के साथ पता चल रहा है कि ये IKEA स्टोर है। एंड यहाँ पे मुझे इनका एक कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़बरदस्त लगा कि जो भी इनका रूम है, जैसे कि लिविंग एरिया हो गया, जैसे डाइनिंग एरिया हो गया, बेडरूम्स हो गए, ऑफिस रूम्स हो गए, उन सब का इनके पास एक सैम्पल सेटअप है। तो ये फर्नीचर एक दूसरे के साथ कैसे जाएंगे वो इनके सैम्पल सेटअप रूम में आप देख सकते हो और इमेजिन कर सकते हो कि आपके घर पे कैसा लगेगा। तो ये आइडिया मुझे इनका बहुत ही ज़बरदस्त लगा। एंड भले ही आप यहाँ से कुछ नहीं खरीदो बट आपको आइडिया लग जाएगा कि अपने घर को कैसे डेकोरेट करना है। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पसंद आया है बट आपको कुछ कलर चेंजेस चाहिए तो वो भी आप लगा सकते हो, क्योंकि इनके पास ऑलमोस्ट सारे कलर अवेलेबल है जो कि आजकल काफ़ी इन ट्रेंड में है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इनके पास सारे सैम्पल्स नीचे इनके वेयर हाउस में रखा हुआ है, तो हम आ गए नीचे वेयर हाउस में और आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे कितने ऑप्शंस है सोफ़ा के। ये सारे ऑप्शंस इन्होंने अपने सैम्पल रूम्स में दिखाया हुआ है, बट वहाँ पे जो कलर थे उससे ज़्यादा कलर ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। और यहाँ देखिए ये जो चेयर्स है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया एंड ये आप अपने you know living room में भी लगा सकते हो। अगर आपका सोफ़ा सेट काफ़ी कम सीटर का है, for example like three seaters का है, तो आप इसको लगा सकते हो। एंड uh, मुझे ये चेयर्स बहुत ही ज़्यादा पसंद आए और मुझे हमेशा से ये चाहिए था कि ऐसा एक चेयर और सीटिंग अरेंजमेंट मैं बनाऊँ अपने बेडरूम में विथ फ्लावर्स एंड ऑल, तो ये मुझे काफ़ी पसंद आया। यहाँ पे ऑफिस चेयर्स के लिए भी काफ़ी ऑप्शंस है और यहाँ पे फुल इन्होंने सेटअप कर रखा है officeroom का, तो आप यहाँ से भी आइडियाज़ ले सकते हो। ऑल्सो जो सोफ़ा सेट के साथ टेबल्स आता है तो उसके लिए भी यहाँ पे काफ़ी वैरायटीज़ थे, काफ़ी डिफरेंट टाइप्स के टेबल्स थे। यहाँ पे ग्लास के भी टेबल्स थे, यहाँ पे वुडन के भी टेबल्स थे। तो आप जो भी चाहो परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन लगा के अपने लिविंग रूम को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो मैंने जैसे कि आपको कहा कि यहाँ पे वुडन टेबल्स के भी काफ़ी ऑप्शंस आ गए हैं। तो पहले के टाइम पे वुडन टेबल्स बहुत ही ज़्यादा डिमांड में था, देन आफ्टर जब ग्लास टेबल्स आए तो उनका डिमांड डिक्रीज़ हो गया बट अब वो फिर से काफ़ी ट्रेंडी हो गया है। तो यहाँ पे इनके पास बहुत सारे वुडन टेबल्स के भी ऑप्शंस फिर से अवेलेबल हो गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि different shape and different designs के वुडन टेबल्स है। तो इसको भी आप अपने लिविंग रूम में अपने सोफ़ा के साथ अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो। तो इसका भी काफ़ी ऑप्शन था इनके पास एंड मुझे ये टेबल बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। रीज़न बीइंग कि ये टेबल दिखने में तो बहुत ही अट्रैक्टिव है, साथ ही साथ इसमें स्टोरेज भी है। एंड फिर हम आगे दूसरे सेक्शन में, तो यहाँ पे इन्होंने गेमिंग रूम का एक फुल सेटअप कर रखा है। तो मुझे तो गेमिंग में इंटरेस्ट नहीं है, बट अगर आपको है तो आप यहाँ से आइडियाज़ ले सकते हो। पर मुझे चाहिए था एक library kind of for my office room, but ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं छोटे रैक्स ले लूँगी सो that कि मेरा स्पेस भी बहुत ज़्यादा ना जाए और वो दिखने में भी काफ़ी अच्छा लगे। तो ये ब्लैक वाला मुझे काफ़ी पसंद आया क्योंकि ये मेरे officeroom के थीम के साथ जाएगा। तो मैंने सोचा कि मैं ये ब्लैक वाला रैक लूँगी for setting up a coffee corner in my officeroom. हम चले गए किड्स सेक्शन में, तो आप यहाँ पे घुसते के साथ देख सकते हो कि इन्होंने कितने अच्छे से सेटअप कर रखा है। I really like it. And यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितने सारे ऑप्शंस हैं। मुझे तो याद नहीं कि जब हम बच्चे थे तो हमारे लिए इतने ऑप्शंस आते भी थे, बट आजकल तो बच्चों के लिए भी काफ़ी ऑप्शंस है, विच इज़ गुड। तो मैंने जैसे कि आपको बता रखा था कि इन्होंने हर रूम का एक सैम्पल सेटअप कर रखा है, तो इन्होंने किड्स रूम का भी एक सैम्पल सेटअप कर रखा है फॉर बॉयज़ एंड गर्ल्स। तो अगर आपके बच्चे हैं तो आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हो, यहाँ से आइडियाज़ ले सकते हो फॉर सेटिंग अप आपके बच्चों का रूम। सो, यहाँ पे इन्होंने एक बेबी गर्ल का रूम सेटअप कर रखा है। So everything is in white and pink and peach which is good. और यहाँ पे इन्होंने सब कुछ प्रोवाइड कर रखा है, लाइक टेबल, bed, बट हर चीज़ में एक बच्चों का टच है विच इज़ गुड। एंड फिर हम चले गए अपने नेक्स्ट सेक्शन में और ये है किचन सेक्शन जो कि हम लेडीज़ का फेवरेट है आई थिंक। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही सारे ऑप्शन है, बहुत वेराइटीज़ हैं। तो सबसे पहले हमें ये चिमनी का एक फुल सेक्शन दिखा एंड यहाँ पे काफ़ी वेराइटीज़ थे। तो मुझे तो अभी चिमनी नहीं लेनी है, बट अगर आपको लेनी है तो आप यहाँ पे पक्का विजिट करना क्योंकि यहाँ पे बहुत ही सारे इनके पास ऑप्शंस हैं and I am pretty sure आपको पसंद आएगा ये सारे ऑप्शंस। और फिर आगे हम गैस सेक्शन में, तो ये मैनुअल गैसेस है जिसको आप मैनुअली चलाते हो। एंड साथ ही साथ इनके पास वेराइटीज़ ऑफ अवन है, जैसे कि आप देख सकते हो ये सारे अवन इन बिल्ट अवन्स है। तो अगर आपको शॉपिंग करना हो तो यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शंस और काफ़ी वेराइटीज़ मिलेंगे। एंड आजकल इन बिल्ट अवन का काफ़ी ट्रेंड चल रहा है। And they also have this electric gases जिसमें कि आप कुक भी कर सकते हो और साथ ही साथ आपको ग्रिल करने का ऑप्शंस भी मिलेगा। तो ये भी आजकल काफ़ी इन ट्रेंड में है।
तो अब चलेंगे IKEA रेस्टोरेंट में। जैसे कि मैंने आपको घुसते के साथ कहा था कि IKEA स्टोर को एक्सप्लोर करने के बाद हम जाएंगे IKEA रेस्टोरेंट में। तो यहाँ हमने मंगाया है पिज़्ज़ा स्लाइस एंड साथ ही साथ हमने मंगाया है कैरेट केक, जो कि बहुत ज़्यादा मीठा नहीं था पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, और अपने लिए ब्लैक कॉफ़ी। और खा पी के चले गए हम फिर अपने नीचे के वेयर हाउस में, जहाँ पे इनके पास जो भी ऊपर में सामान है उसके different varieties and different collection with different colours इनके पास है। तो यहाँ पे आप चाहो तो कुछ भी आप you know like kitchen का हो, चाहे लिविंग एरिया का हो, चाहे आपके बेडरूम का हो, चाहे डेकोरेशन का हो, तो यहाँ पे आपको वेराइटीज़ ऑफ चीज़ें दिखेंगी। एंड साथ ही साथ यहाँ पे प्राइस बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, तो आप इसको अफोर्ड कर सकते हो। एंड यहाँ पे बहुत सारी वेराइटीज़ मिलेंगी। तो यहाँ पे प्लेट्स के भी मुझे बहुत सारी वेराइटीज़ दिखी, जैसे कि आप देख सकते हो। तो मैंने ये सारा रिकॉर्ड कर लिया है कि सो that जितने ऑप्शंस मैं देख रही हूँ उतने ऑप्शंस आप भी देख पाओ। और अगर आपको कुछ भी शॉपिंग करना हो तो जाने से पहले आपको आइडिया हो कि यहाँ पे क्या-क्या मिलता है एंड कैसे मिलता है, सो that आपके लिए ये ज़्यादा ईजियर हो जाए। तो देखिए मैं कितना सोचती हूँ अपने सब्सक्राइबर्स के लिए। और यहाँ पे कारपेट्स के लिए भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो ये कारपेट्स इंडिया में लोग काफ़ी यूज़ करते हैं अपने घर में। तो अगर आपको अपने घर को इंडियन टच देना है तो आप यहाँ से कारपेट्स भी ले सकते हो। तो यहाँ पे काफ़ी कलरफुल और काफ़ी वेराइटीज़ ऑफ कारपेट्स आपको मिलेंगे। और अब हम पहुँच गए अपने last section of ware house में, जिसमें सिर्फ और सिर्फ कार्टन सके, यहाँ दिखाने को कुछ नहीं है। तो I hope ये व्लॉग आपके लिए हेल्पफुल रहा हो और आपको अच्छा लगा हो ये व्लॉग। अगर आपको अच्छा लगा तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel that is lifeinnetherlands। और मिलते हैं जल्दी आपको अपने नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।